Welcome to YouTube channel of Best English Classes, जहां प्रतीक सर ने Spoken English, english literature और competition एग्जाम्स की grammar की अलग-अलग प्लेलिस्ट बनाई हैं। इस वीडियो का पूरा फ़ायदा लेने के लिए ईयरफोन्स का यूज़ ज़रूर करें और फुल स्क्रीन कर एच डी क्वालिटी में शुरू से अंत तक पूरा देखें। यदि चैनल पर आप नए हैं तो वीडियो पॉज कर पहले सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक ज़रूर करें।
दोस्तों, आज हम पढ़ रहे हैं George Herbert की लिखी पोएम the agonie. Agony की वैसे स्पेलिंग होती है ए जी ओ एन वाई, पर यहाँ पे है ए जी ओ एन आई ई। Agonie का अर्थ होता है व्यथा या पीड़ा। यहाँ पे बात हो रही है जीसस क्राइस्ट की तकलीफ़ की, उसकी पीड़ा की। इसकी ऐसी स्पेलिंग इसलिए है क्योंकि ये आर्केइक इंग्लिश है, पुरातन अंग्रेज़ी। ये एक रिलीजियस पोएम है। फिलोसोफर्स हैव मेजर्ड माउंटेन्स, दर्शन शास्त्रियों ने पहाड़ों की ऊंचाइयों को नापा है। Fathomed the depths of seas of states and kings, और नापी है गहराइयाँ समुद्र की और लंबाइयाँ और चौड़ाइयाँ राज्यों की और राजाओं की, राज्यों की। Walked with a staff to heaven, और तो और वो चले गए हाथ में एक लठ लेके, डंडा लेके हेवन तक, स्वर्ग तक भी लोग जा चुके हैं, ऐसा उन्होंने कहा है। एंड ट्रेस्ड फाउंटेन्स, और वहाँ पर भी उन्होंने झरने ढूंढे हैं। Philosophers have measured mountains, fathomed the depths of seas, of states and kings, walked with a staff to heaven and traced fountains. दर्शन शास्त्रियों ने पहाड़ों की ऊंचाइयों को नापा है, समुद्रों की गहराइयों को नापा है, राज्यों की लंबाइयों चौड़ाइयों को नापा है, कई राज्यों को नापा है, और तो और वो स्वर्ग तक भी गए हैं और उन्होंने झरने ढूंढे हैं। But there are two vast, but दो बहुत ही बड़े स्पेशियस थिंग्स, बड़ी बड़ी चीज़ें हैं, the which to measure it doth more behove, जिन्हें मेजर करना, नापना बहुत ही मुश्किल है। Yet few there are that sound them, पर कुछ हैं जिन्होंने इनके बारे में सुना है। सिन एंड लव, पाप और प्यार। यहाँ पाप की स्पेलिंग है S I N N E, sin होता है वैसे एस आई एन, पर पुरातन अंग्रेजी की वजह से एस आई एन दिया हुआ, S I double N E दिया हुआ है। तो कह रहे हैं बहुत ही कम लोग हैं ऐसे जो प्यार और पाप के बारे में जानते हैं। Who would know sin, जो पाप को जानना चाहता है, let him repair unto Mount Olivet, उसे माउंट ओलिवेट पे भेजा जाए। देयर शैल ही सी, वहाँ वो देखेगा। A man so wrung with pains, एक आदमी पूरी तरह निचुड़ा हुआ दर्द से, तकलीफ से, दैट ऑल हिज हेयर, कि उसके सारे बाल, हिज स्किन, उसकी त्वचा, हिज गारमेंट्स, ब्लॉरी भी, मीन्स उसका सब कुछ खून से भरा हुआ है, उसके बाल, उसकी स्किन, उसके कपड़े। यहाँ पे पुरातन अंग्रेज़ी हमें देखने को मिल रही है, आर्केइक इंग्लिश। स्किन की स्पेलिंग भी एस के I N होती है, पर डबल एन ई दी हुई है। तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि यदि किसी को पाप को देखना है तो उसको माउंट ओलिवेट पे भेजो, वहाँ उन्हें एक आदमी दिखेगा जिसे क्रूसीफाई किया गया है, क्रॉस पर लटकाया गया है और वो दर्द में है, तकलीफ़ में है, उसके बाल, उसकी त्वचा, उसके कपड़े खून से भरे हुए हैं। Sin is that press and vice which forsooth pain to hunt his cruel food through every vein. Sin is that press and vice, पाप तो वो अवगुण था, which forsooth pain, जिसे इसने अपने सर पे धारण किया दर्द से, to hunt his cruel food through every vein, और इसकी रग रग में वो दर्द इसे महसूस हो रहा था, उस पाप का ये प्रायश्चित कर रहा था जो मानव जाति ने कभी किया था। Who knows not love, जो प्यार नहीं जानता, let him essay and taste that juice, उसे वो रस चखने दो, which on the cross a pike did set again approach, जो एक भाला मारकर, तीखा भाला मारकर उसे भोंका गया है और उसमें से वो रक्त बह रहा है। Then let him say, फिर उसे कहने दो, if ever he did taste the like, क्या उसने कभी किसी को ऐसे चखा है? Love is that liquor sweet and most divine, प्यार तो वो शराब है जो मीठी है और सबसे दिव्य है, which my God feels as blood but I as wine, जिसे मेरे भगवान ने खून की तरह जाना पर मैंने शराब की तरह जाना। लीकर यानी शराब, डिवाइन यानी दिव्य, और ब्लड की स्पेलिंग यहाँ पे आर्केइक इंग्लिश में दी हुई है B L O U D, जबकि एक्चुअल नई स्पेलिंग है B L double O D. तो फ्रेंड्स, इसी के साथ ये पोएम फिनिश होती है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सभी नए वीडियोस के लिए। बेल बटन को टिक करें। comment box में हमें फीडबैक ज़रूर दें, आपको पसंद आया नहीं आया हमें ज़रूर बताएं, और कौन सी ऐसी पोएम्स और नॉवेल्स हैं जिनके डिस्क्रिप्शन आप हिंदी में मुझसे चाह रहे हैं, जिसका समरी और एनालिसिस मैं जल्दी से जल्दी बनाऊं। प्लीज़ अपना प्यार और अपना सपोर्ट हमें दिखाइए। Thank you so much.